नमस्कार दोस्तों MV Music चैनल में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों, आज की इस विडियो में हम बात करेंगे फुट्प्रिंट यानि पच्चिन के आधार पर व्यक्ति के स्वभाव, कैरेक्टर यानि चरित्र, उनके विचार और जीवन में उनकी सफलता के बारे में ज्योते शास्त्र के आधार पर हम बात करने वाले हैं पैरों की बनावट को देखकर आप लोगों के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं दोस्तों, ये जानकरी काफी ज्यादा दुल्लब होती है, तो क्रिपा कर वीडियो के अंध तक बने रहें मित्रों, कई बार हमारे पैर जमीन पर छाप जाते हैं चाहे वो जमीन गिली होने की वज़ा से हो या फिर हमारे पैर गिले होने की वज़ा से जिनका पैर गिला होने की वज़ा से जमीन पर पुरा छप जाता है वो लोग काफी ज्यादा जिद्धी स्वभाव के व्यक्ति होते हैं लेकिन ऐसे व्यक्ति सुनते सब की हैं, परंटु वो करते अपने मन की हैं हाला की वे जीवन में साफदिल और इमानदार रहते हैं ऐसे व्यक्ति पढ़ने लिखने में काफी तेज तर्रार होते हैं अपनी सोच और विचार में अन्य व्यक्तियों से अलग रहते हैं यह लोग उच्च विचार के धनी होते हैं जोते शास्त्र के आधार पर अगर इन कम्यों की बात करें तो ये लोग आलसी प्रवृत्ती के होते हैं, प्रत्यक कार्य को आज कल करेंगे इसमें तालते रहते हैं। इसी कारण जीवन में कई बार किस्मत उनका साथ नहीं देती हैं और उनके जीवन में डिसिप्लिन और दहरिये देखने को नहीं मिलता है। हाला कि दोस्तों, जिन लोगों के पैर पूरी तरह छाप जाते हैं, उन्हें विवा के पश्चाद भाग्य उदे प्राप्त होता है। ऐसे पैर वाले व्यक्तियों को बहेविय से रिलेटेट परेशानियों का सामना करना पड़ता है। 35 वर्ष बाद उन लोगों में भाग्य का उदे देखने को मिलता है। दोस्तों, अब बात करते हैं फुट्प्रिंट यानि पच्चन की दूसरी बनावट या फिर तलवे दूसरी आकरिती। जिन लोगों के गिले पैर होने पर जमी पे पूरा उंगलियां साथ ही पैर छापे, यानि पूरा पंजा छापे, ऐसे व्यक्तित्व को एनहांस्ट पाया जाता है। जोते शास्त्र में ऐसे व्यक्ति कई बार समय के मूल को नहीं समझ पाते, कौन सा कार्य करना है या बुद्धी कम पाई जाती है। लेकिन जब भी अपने जीवन में अपनी सोच और विचार के साथ कर्मनिष्ट होकर आगे बढ़ते हैं, तो यहार जीवन में बहुत ज्यादा सफलता प्राप्त करते हैं। जिन लोगों के पैर की आकरिती इस तरह की होती है, ऐसे लोग अपने कर्मों से अपना भाग्य बनाते हैं। इन्हें अपनी मेहनत अनुसार फल की प्राप्ती होती है। ऐसे व्यक्तियों को अपने स्वयां के ऊपर अवश्य विश्वास रखना चाहिए। ऐसे लोग अगर अपने जीवन में आलस्य को त्याग दे, तो जीवन में सफलता मिलना निश्चित है। जोतिश शास्त्र के अनुसार ऐसे लोगों का भाग्य उदे 30 वर्ष की उम्र के बाद देखा जाता है। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं तीसरे फुट्प्रिंट यानी पच्चन के बारे में। जोतिश शास्त्र जिन व्यक्तियों के गिले पैर जमीन पर रखने पर उंगलियां, पंजा वह एडी छापे और बीच का हिस्सा पूरी तरह न छापे। ऐसी आकरती वाले पैरों को बताया गया है अत्यंत भाग्यशाली। ऐसी आकरती वाले पैर जीवन में सामाजिक होते हैं और यह अपने सोशल लाइफ में मान, प्रतिष्ठा प्राप्त करते हैं। ऐसे लोग बुद्धी के धनी होते हैं और जीवन में धन का आना जाना लगा रहता है और ये लोग धन और बुद्धी से परिपूर होते हैं जैसे कि मैंने पहले कहा कि ये बहुत ही सामाजिक होते हैं इसी कारण इन लोगों को बोलने और आकरशित करने की कला बहुत ही अच्छी होती है। जोते शास्त्र में ऐसे प्रिंट वाले लोग जीवन में अनुभव प्राप्त करते हैं। उलेखित आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। कॉमेंट में ओम नमशिवाय लिखें।